Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 8.2 से क्वेश्चन नंबर वन करेंगे। Convert the given fractional numbers to percents. ये फ्रैक्शनल नंबर्स जो दे रखे हैं इनको परसेंट बनाना है। चलिए ए पार्ट से शुरू करते हैं। One upon eight, one upon eight को ये एक फ्रैक्शनल नंबर है, इसे परसेंट बनाना है। तो परसेंट बनाने का सिंपल सा एक ही तरीका होता है, चाहे नंबर आपके पास फ्रैक्शनल नंबर हो चाहे डेसिमल नंबर हो, सिंपली उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आंसर आएगा वो परसेंटेज ही होगी। तो यहाँ वन अपॉन एट को मल्टीप्लाई कर देंगे हम वन हंड्रेड से। अब कुछ कट रहा है तो काट लेंगे, या मैं पहले सिंपली ऐसे लिख लेता हूं वन हंड्रेड अपॉन एट। अब इसे मैं काट लेता हूं, ये टू के टेबल से दोनों कट रहे हैं, टू से एट को डिवाइड करूंगा तो फोर आएगा, टू से हंड्रेड को डिवाइड कर देंगे तो ये फिफ्टी आ जाएगा। यहां फिर से ये कट रहे हैं, दोनों टू से कट जाएंगे, इसे टू से डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा, फिफ्टी को टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अब ये कटना बंद हो गए हैं तो इनको मैं डिवाइड कर लेता हूं। ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड कर लूंगा, टू वन ज़ा टू आ गया, ऊपर से फाइव आया, टू टू ज़ा फोर हो गया, माइनस करके वन आ गया, पॉइंट पॉइंट लगा के यहाँ जीरो आ गया और ये फाइव पे पूरा पूरा टेन आ गया। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव इसका आंसर आया है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। और ये आपने परसेंटेज निकाली है तो परसेंटेज का निशान लगाना ना भूलें, ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट हो गया है। चलिए बी पार्ट देखिए, बी पार्ट के अंदर है फाइव अपॉन फोर, तो फाइव अपॉन फोर की परसेंटेज निकालनी है तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे सिंपल। तो five upon four multiply by one hundred, कुछ कट रहा है तो यहीं पे काट लेते हैं, फोर और हंड्रेड आपस में कट रहे हैं, फोर वन ज़ार फोर होता है, हंड्रेड को फोर से डिवाइड कर देते हैं तो ये ट्वेंटी फाइव आता है पूरा पूरा, तो फोर वन ज़ार फोर हो गया, ये मैंने काटा तो ये ट्वेंटी फाइव आ गया। नीचे तो अब कुछ बचा नहीं है, नीचे का काम खत्म। ऊपर ऊपर फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव बचा है, ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ार फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, इलेवन ट्वेल्व, one hundred twenty five, ये वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट बन गया। सी पार्ट देखिए, सी पार्ट के अंदर थ्री अपॉन फोर्टी, तो थ्री अपॉन फोर्टी को हंड्रेड से करेंगे हम मल्टीप्लाई। कुछ कट रहा है तो काट लेते हैं। फ्रैक्शंस के अंदर मल्टीप्लिकेशन के अंदर अगर कोई चीज ऊपर नीचे कटती है तो उसे काट के पहले हम छोटा बना लेते हैं। यहाँ पे जीरो से जीरो कट गया, जीरो से पीछे के पीछे के जो जीरो होते हैं वो कट जाते हैं। और अब जो बचा है मैं इसको एक बार कॉपी कर लेता हूं, ये हो गया है।
इसमें भी ये टेन और फोर है, ये दोनों टू के टेबल में आते हैं, ये टू से कट जाएँगे। टू से इसे डिवाइड करूँगा तो टू आ जाएगा और टू से इसे डिवाइड करूँगा तो ये फाइव आ जाएगा, फाइव टू ज़ार टेन। अब जो बच गया है थ्री इंटू फाइव, ये टू से तो कोई सा नंबर कट नहीं रहा, तो थ्री फाइव ज़ार ऊपर आ गया है फिफ्टीन और नीचे टू का टू। अब इन्हें डिवाइड कर लेता हूं तो एग्जैक्ट वैल्यू आ जाएगी। फिफ्टीन को टू से डिवाइड कर लेते हैं तो टू सेवन ज़ार होता है फोर्टीन, वन आ गया, आगे कुछ है नहीं तो पॉइंट लगा के पास से जीरो लगा लेंगे और ये फाइव पे चला गया है टेन, तो डेसिमल में नंबर आ गया है सेवन पॉइंट फाइव, तो seven point five percent. Last part देखिए टू बाय सेवन, तो टू बाय सेवन को मल्टीप्लाई हंड्रेड से करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगी। अब सेवन से ना टू कटता है, सेवन से ना हंड्रेड कटता है, तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, ऊपर ऊपर की मल्टीप्लाई कर देते हैं। हंड्रेड को टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू हंड्रेड आ जाएगा, नीचे सेवन है, सेवन का सेवन ही रहेगा। अब इसे डिवाइड करना पड़ेगा तो टू हंड्रेड को सेवन से डिवाइड कर लेते हैं तो सेवन टू ज़ार हो गया है फोर्टीन, माइनस करके ये सिक्स आ गया, ऊपर से ज़ीरो आ गया और सेवन एट ज़ार होता है फिफ्टी सिक्स, तो सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स आ गया और माइनस करके यहाँ पे ये फोर आ गया। अभी ये पूरा तो जाएगा नहीं, अगर मैं पॉइंट भी लगा दूंगा तो ये सेवन से कभी भी पूरा नहीं होगा, तो आप इसे मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। यानी ये जो ट्वेंटी एट है ये तो पक्का पक्का है ही, ये तो होल नंबर है, नीचे की चीज नीचे ही रहती है और रिमाइंडर ऊपर आ जाता है। तो सवाल को आप डेसिमल में भी लिख सकते हैं, अगर कोई चीज़ पूरी सॉल्व हो रही है, आपको लग रहा है कि पूरा सॉल्व हो जाएगा तो पॉइंट में भी निकाल सकते हैं। पूरा सॉल्व होता हुआ नहीं दिख रहा तो जहां रिमाइंडर आ जाए वहीं पे सवाल को छोड़ के आप मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। तो मिक्स फ्रैक्शन में होल नंबर को बीच में लिखा जाता है, रिमाइंडर ऊपर आता है और नीचे की चीज़ नीचे ही रहती है सेम टू सेम। और ये हमारा परसेंट है तो परसेंट का निशान जरूर लगाएंगे। चारों पार्ट्स हो गए, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।